नमस्कार, आज हम ताज़े नारियल की simple chutney बनाएँगे। आप इसे डोसे इडली के साथ खाइए। इसको बनाने के लिए ताज़ा नारियल एक कप, चना दाल एक बड़ा चम्मच, दो सूखी हुई लाल मिर्ची, नमक आधा छोटी चम्मच या स्वाद अनुसार, मस्टर्ड सीड एक चम्मच, हरी मिर्ची दो, थोड़े से कढ़ी पत्ता, उड़द दाल आधी छोटी चम्मच ली है। सबसे पहले हम एक मिक्सर लेंगे, उसमें बारीक छोटे कटे हुए ताज़े नारियल के टुकड़े डाल देंगे। भुनी हुई चना दाल डाल देते हैं। दो हरी मिर्ची डाल देंगे। आप इसमें अदरक लहसुन भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा पानी डाल देंगे। पानी डालने से एक स्मूथ पेस्ट बन जाएगा। नारियल का स्मूथ पेस्ट बनकर तैयार हो गया है। ये गाढ़ा है, लेकिन नारियल की चटनी खाने में गाढ़ी अच्छी लगती है और स्वादिष्ट होती है। आप पतली चाहते हैं तो पानी डालकर इसको पतला कर सकते हैं। पेस्ट बनकर तैयार हो गया है। मैं नमक डालना भूल गई थी। अब इसमें नमक डालकर फिर से इसको ग्राइंड कर लेते हैं ताकि चटनी में नमक अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। चटनी पिसकर तैयार हो गई है। अब हम इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे, बाउल में डाल देते हैं। चलिए अब वो टेस्ट लाने के लिए चटनी का तड़का तैयार करते हैं। एक पैन या कढ़ाई लेंगे, उसमें हम तेल डाल देंगे। तेल गर्म हो जाएगा तो उसमें सूखी हुई लाल मिर्च डालेंगे। आंच को हम धीमा ही रखेंगे। उड़द दाल डाल देंगे। उड़द दाल को हम हल्का सा ब्राउन होने देंगे। सरसों डाल दी है और इसको हल्का सा धीमी आंच पर सबको भून लेंगे। तड़का डालने से इस चटनी में और स्वाद आ जाता है, फ्लेवर आ जाता है। चटनी कई तरह से बनाई जाती है, हर स्टेट में चटनी अलग-अलग तरह से बनाई जाती है। अब हम इसमें कड़ी लीव्स डाल देंगे, कड़ी पत्ते डाल देंगे और इनको भी अच्छी तरह से भून लेंगे। धीमी आंच पर ही हम इनको भूनेंगे। ताज़ा नारियल की चटनी ताज़ी ताज़ी ही खाई जाती है। क्या मज़ेदार तड़का बनकर तैयार हो गया है। गैस को बंद करके जल्दी से हम तड़के को चटनी के ऊपर डाल देंगे। वाह, क्या मज़ेदार टेम्पटिंग चटनी बनकर तैयार हो गई है। चलिए अब हम इसको थोड़ा सा हिला देते हैं। आप भी चटनी को बनाइए और खाकर अपने अनुभव जरूर शेयर कीजिएगा कि कैसे बनी है। इसे आप परोंठी के साथ, रोटी के साथ भी खा सकते हैं। nariyal chutney बनकर तैयार हो गई है। मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, घंटे का बटन दबा दीजिए ताकि आने वाली नोटिफिकेशन आपको मिल सके। धन्यवाद, नमस्कार।